नमस्कार दोस्तों मैं सुझीत कुमार सिंग एडवांस कंप्यूटर ट्रैनिंग शूर्ट से आपका स्वागत करता हूं हमारे इस video टिक्टोरियल में आज हम बात करने जा रहे हैं वी आई टूल्स की इस रिलेशन के बारे में Microsoft का Power BI Tools जो की काफी ज्यादा Microsoft इसमें आज काम कर रहा है इसकी BI Tools के बारे में हम आपके साथ डिसकस करेंगे सबसे पहले तो आपको Microsoft की BI Tools वाले साइट पर जाना है उसके डाउनलोड वाले सेक्षन पर जाना है और Power BI को यहां से Microsoft Power BI Desktop उसको आप डाउनलोड करेंजीए यह तक्रीमान एक सो कुछ MB का है तो तुरासर डाउन्लोड होने में टाइम लगेगा मैंने इसको अलेडी डाउन्लोड कर रखा है यहां पर 187 MB का है और मैं इसको ओपन करता है ओके कीजिए और रन कीजिए उसके बाद अगर आपने डिफॉल्ट ब्राउजर से इस प्रोग्राम में करना चाहते है कि यहां से आपने लोगेशन को चेंज कर सकते है फिर नेक्स्ट आपने इंस्टोड तुरासर यह ताइम गंजूम करता है यह कीजिए यह कीजिए यह कीजिए यह कीजिए कीजिए एंगर कर दो दो ऑने कि इंत अे कर दो फिंग हैं तो इंग वेल कर दूबस्ते हैं और यह आपके लेक्स्टॉप पे पावर विया आ गया और पावर विया इक आपके पास एक्स्टॉप पे यहां दिन गया है मॉडल में श्लाइज कर रहा है यह आपका पावर विया इंस्कॉलर अब इसमें यूज़ करने से पहले आपको यहां पे इसकी लॉगिंग करना पड़ाएज लॉगिंग नहीं करेंगे तो फिर यह नहीं चलेंगे कि लॉगिंग पे जाता है आप इसको लॉगिंग करना परेगा विदाउड लॉगिंग आप इसका इस्तिमाल नहीं कर सकते हैं या फिर आपको अपना एकाउंट क्रिएट करना परेगा अब इसके बारे में हम आपको आगे क्लास में बताएंगे फिलाल के लिए इतना ही और ये विडियो अच्छा लगा तो लाइक केजिएगा सस्क्राइब केजिएगा आपने फ्रेंज को रिकमेट केजिए थैंक वाचिंग इस वीडियो और मैं बाइस ते